आज मैं फिर आप लोगों का सामने लेके आया हूँ एक फार्मा सेक्टर का स्टॉक जो कि बहुत ही बढ़िया है, जो कि फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग है। क्योंकि मैं इसको फंडामेंटली स्ट्रांग इसीलिए बता रहा हूँ कि ये स्टॉक के अंदर उतना पोटेंशियल है। मैं आप लोगों को जो है पूरा डिटेल्स में शेयर करने वाला हूँ, इसका फंडामेंटल एनालिसिस करने वाला हूँ बहुत ही कम टाइम में। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको अच्छा खासा कुछ नॉलेज मिलने वाला है। और स्टॉक जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टॉक है और स्टॉक के अंदर बहुत ही अच्छा एक पोटेंशियलिटी है। और स्टॉक जो है लास्ट जनवरी 21 जनवरी 2020 में डीमर्जिंग हुआ है और आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा डीमर्जिंग क्या है। नहीं पता है तो मैं इसमें ब्रीफ करूंगा, तो टोटल डिटेल्स में बताने वाला हूँ, वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त अनिर्बान, मेरा चैनल penny basket में आप लोगों को मैं स्वागत करता हूं। मेरा चैनल में ऐसे ही बहुत सारा अच्छा अच्छा पेनी स्टॉक जिसमें आपको इन्वेस्टमेंट करना होता है या को, कोई जो स्टॉक है जिसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, वो सब चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो वीडियो को जो है लास्ट तक देखिए, चैनल में नया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को पूरा देखने के बाद अच्छा लगे तो लाइक करना, नहीं तो डिसलाइक कर देना दोस्तों। तो दोस्तों अभी सीधा मैं चलूँगा आपको स्क्रीन में लेके। स्क्रीन में आपको जैसा दिख रहा है कि ये एक पेनी स्टॉक है, लेकिन इसका प्राइस ऐसा नहीं है कि पाँच रुपया दस रुपया है। इसका प्राइस जो है, तो ये कंपनी का जो प्राइस है दोस्तों forty seven point six five rupees है। मतलब जो है इसका प्राइस आज का दिन में आप पकड़ सकते हो फोर्टी एट रुपीज़ है। दोस्तों कंपनी बहुत ही बढ़िया है, कंपनी के अंदर फंडामेंटल्स जो है बहुत ही स्ट्रांग है। और आप लोगों को इन्फॉर्मेशन के लिए बता देता हूँ कि ये कंपनी के अंदर जो है डी मर्जिंग आया था, 21 जनवरी को डी मर्जर हुआ था। मतलब 20 जनवरी 2020 का जो इसका क्लोजिंग प्राइस था 301 रुपया था। उसके बाद 21 जनवरी का जो उसका ओपनिंग था 16 रुपया था। इसमें घबराने का कोई भी ज़रूरत नहीं है, इसमें डी मर्जिंग हुआ था, मतलब ये कंपनी को दोनों में डिवाइड कर दिया गया था। और ये चीज़ मैं इसका नाम मैं थोड़ी देर में आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ दोस्तों। तो दोस्तों ये जो कंपनी है इसका मैं अभी कुछ डिटेल्स में आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। और उसके बाद जो है मैं इसमें जो है कैसे इसमें कितना फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है। दोस्तों ये कंपनी का जो नाम है इसका नाम है Suven life sciences limited. Yes दोस्तों, Suven Life Sciences लिमिटेड। और ये कंपनी के अंदर फंडामेंटल इतना स्ट्रांग है कि ये जो है यूएसए के अंदर जो है इन्होंने कुछ काम चालू करने वाला है, उसका भी डिटेल्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। इनका जो वेंकट जस्ती जो इनका जो प्रेसिडेंट है उन्होंने बोला कि we are working on listing Suven neurosciences in USA. और आप लोगों को पता है कि आज का दिन में health sector, pharmaceutical sector, medical sector कितना स्ट्रांग है और उसके ऊपर से ये जो है यूएसए में इसका जो न्यूरो साइंस है उसका टेक्नोलॉजी चालू करने वाला है, उसका प्रोसेस ऑलरेडी चालू होने वाला है। तो इसके लिए भी इसके ऊपर इफेक्ट आया है। और इसका जो मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि आप लोगों को जैसा पहले बताया कि इसका डी मर्जिंग होके डी मर्जिंग होने के बाद इसका जो दूसरा कंपनी खुला है इसका नाम है सुवेन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड और इसका आज का दिन का प्राइस है थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ है। और दोस्तों ये जो Suven Life Sciences लिमिटेड है ये भी एक तगड़ा बहुत बढ़िया कंपनी है। इसका मैं कुछ डिटेल्स इसका मैं कुछ डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ कि Suven Life Sciences लिमिटेड के साथ हम Sun pharmaceutical, doctor Reddy's laboratory और सिप्ला, इसका मैं कुछ एज ए वोलाटिलिटी इसका कुछ कंपेयर करेंगे तो Suven life sciences limited volatility में सबसे आगे है। जैसा आपको स्क्रीन में दिख रहा है कि 63.73% है। सन फार्मास्यूटिकल का 40.5%, डॉक्टर रेड्डी का है 37.08 एंड सिप्ला का है 42.26%। तो वोलाटिलिटी में ये कंपनी आज का दिन में भी इतना बड़ा बड़ा कंपनी को टक्कर दे सकता है। इसका मैं फाइनेंशियल ट्रेंड का बात करूँ तो आपको जैसा ग्राफिकल प्रेजेंटेशन दिख रहा है कि 2019 और 2020 में ज़रूर इन्होंने लॉस बुक किया है, लेकिन कंपनी के अंदर कितना अच्छा फंडामेंटल्स है मैं आप लोगों के साथ थोड़ी देर में शेयर करने वाला हूँ दोस्तों। दोस्तों कंपनी का कुछ डिटेल्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है वो 606 मतलब ऑलमोस्ट 600 करोड़ का है। इसका करंट प्राइस मैं ऑलरेडी बता दिया। ये कंपनी का मेन एडवांटेजेस है company is almost debt free, जो कि बहुत सारा कंपनी के लिए एक डिसएडवांटेजेस बन जाता है, लेकिन ये कंपनी के लिए ये बहुत ही अच्छा एक एडवांटेजेस है दोस्तों। और इसका मैं क्वार्टरली रिजल्ट में नेट प्रॉफिट का बात करने वाला हूँ। ज़रूर इन्होंने सितंबर का जो क्वार्टर है, सेकंड क्वार्टर है, मतलब हाफ ईयरली जो क्वार्टर है उसमें ज़रूर 16 करोड़ 16 करोड़ का लॉस बुक किया है, लेकिन कंपनी बहुत ही बढ़िया से परफॉर्म करने वाला है अभी। तो इसका मैं कुछ अब बोरोइंग्स का बात करूंगा, जो कि मैं पहले ही बताया कि company is almost debt free है। आपको भी इसमें चार्ट में इजीली दिख रहा है कि ओनली आज का दिन में एक 600 करोड़ का कंपनी में ओनली जो है 4 करोड़ का, ओनली 4 करोड़ का उधर ही है, जो कि ना कि ना का बराबर है दोस्तों। और इसमें और एक चीज़ जो कि बहुत ही देखने वाला है वो है promoters होल्डिंग। आप देख सकते हो दिसंबर 2017 से लेके सितंबर 2020 मतलब लास्ट तीन साल में promoters ने इसके अंदर कोई भी पोर्शन जो है इसका कोई भी होल्डिंग नहीं छोड़ा है, 60% होल्डिंग करके रखा है। और पब्लिक ने इसके अंदर जो है 38.31% होल्डिंग करके रखा है दोस्तों।
दोस्तों तो मैं यही चीज़ बताऊंगा कि ये जो स्टॉक है, ये स्टॉक के अंदर एक अच्छा पोटेंशियलिटी है और लास्ट जनवरी 2020 में इसके अंदर डीमर्जिंग भी आया हुआ है। तो कंपनी जो है अभी अपने से खुद का हिसाब से परफॉर्म कर रहा है। थोड़ा बहुत लॉस बुक किया है डीमर्जिंग के बाद, उसके बाद लॉकडाउन आ गया था कोविड का चलते हुए, तो उसके वजह से इन्होंने थोड़ा बहुत लॉस बुक किया है। लेकिन अभी कोविड का वैक्सीन आने वाला है, इसको हो सकता है कुछ कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए, नहीं भी मिले तो कंपनी जो है अच्छा परफॉर्म कर रहा है। इसका न्यूरो साइंस डिपार्टमेंट जो कि एक मेडिकल सेक्टर में बहुत ही अच्छा माना जाता है, वो डिपार्टमेंट को जो है इन्होंने यूएसए में इसका अप्रूवल मिलने का कोशिश कर रहे हैं। इसमें अप्रूवल मिल जाएगा तो इसमें बहुत ही अच्छा परफॉर्म करने वाला है। ये स्टॉक जो है मल्टी बैगर बन सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा मेरा ये जो वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा, लेकिन मैं आप लोगों को एक ही सलाह दूंगा कि इसमें बहुत ज़्यादा पैसा आप इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। आप इसमें थाउजेंड रुपीज़ ईजिली इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। उसमें जो है 20-25 जो भी शेयर आता है आप उसको होल्ड करके रखिए। इसका नेक्स्ट जो लेवल है, इसका जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा वो फिफ्टी फाइव रुपीज़ का रहेगा। और मेरे को ऐसा लगता है कि ये जैसा कंपनी है, ये जैसा फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है कि फिफ्टी फाइव रुपीज़ जो है इजीली कुछ दिनों में अचीव कर लेगा। उसके बाद जो है आप इसमें थाउजेंड या टू थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्टमेंट फिर से कर सकते हो और बाकी आपका मर्जी है, आप अपना फाइनेंशियल प्लानर से बात कर लीजिए, उसके बाद ही जो आप इस पर इन्वेस्टमेंट कीजिए। लेकिन ओवरऑल टोटली देखा जाएगा तो कंपनी बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रांग है। और इसका जो दूसरा जो कंपनी है डीमर्जिंग होके जो दूसरा खोला गया सुवेन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड, आप जो है इसमें भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, लेकिन उसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। आज का दिन में थ्री फिफ्टी रुपीज़ चल रहा है, तो आप उसमें भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, वो भी बहुत ही बढ़िया एक कंपनी है। तो दोस्तों मेरा चैनल में आप नए हैं तो मेरा चैनल के मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जिसको ऐसा आपको दोस्त के साथ, आपका कलीग्स के साथ, आपका और भी फैमिली फ्रेंड के साथ जो स्टॉक मार्केट में इंटरेस्टेड है, जो पेनी स्टॉक में इंटरेस्टेड है, उसके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि उसको भी थोड़ा नॉलेज मिले, उसको भी थोड़ा अच्छा स्टॉक मिले जिसमें आप इन्वेस्टमेंट करके आप लोग अच्छा खासा प्रॉफिट बुक कर सकते हो। और आपको कोई भी स्टॉक में जानकारी चाहिए तो आप ये वीडियो का कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, उसमें मैं डेडिकेटिवली एक वीडियो बना दूंगा। और मेरा चैनल में अभी भी आप नया है, अभी भी आप मेरा चैनल को, मेरा वीडियो को लाइक नहीं किए तो अभी कभी लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you दोस्तों।